लंका का सफाया करने के लिए रोहित शर्मा ने किया टीम में बड़ा बदलाव। तीसरे वनडे में रोहित ने शामिल किया घातक गेंदबाज, जिससे लंका की लंका लगना लगभग तय है। भारतीय टीम के लिए अच्छा संकेत है, टीम के सभी खिलाड़ी शानदार फॉर्म में है। इसके अलावा लंबे समय से अपनी फॉर्म से जूझ रहे रोहित शर्मा और के राहुल भी अपनी बल्लेबाजी का तहलका मचा चुके हैं और नए साल में पुराने विराट दर्शन भी नजर आ चुके हैं, जिन्होंने पहले वनडे में शानदार शतक लगाया था। सीरीज का तीसरा और आखिरी ओडीआई पंद्रह जनवरी को तिरुवनंतपुरम में खेला जाएगा। रोहित शर्मा श्रीलंका को क्लीन स्वीप करने के इरादे से मैदान पर उतरेंगे, जिसके लिए बड़ा बदलाव करके रोहित शर्मा ने टीम का ऐलान कर दिया है। भारतीय टीम ने अपना पहला ओडीआई सड़सठ रनों से जीता था, जिसमें कोहली का शतक और रोहित के तिरासी रन शामिल थे, जबकि दूसरा ओडीआई भारतीय टीम ने चार विकेट से जीता था, जिसमें के राहुल ने चौसठ रनों की शानदार पारी खेली थी। रोहित शर्मा ने बड़ा बदलाव करते हुए खतरनाक ओपनिंग जोड़ी तैयार की है। तीसरे वनडे में रोहित शर्मा ने ईशान किशन को मौका दिया है और शुभमन गिल को बाहर का रास्ता दिखा दिया है। ईशान किशन ने हाल ही में बांग्लादेश के खिलाफ दोहरा शतक लगाया था, जबकि तीसरे नंबर पर रन मशीन विराट कोहली हर बार की तरह बैटिंग करते हुए नजर आएंगे, जबकि चौथे नंबर पर राहुल को मौका दिया जाएगा ताकि वो अपनी फॉर्म में वापसी कर लें और पिछले ओडीआई में राहुल ने अपने तेवर जाहिर कर दिए हैं। पांचवें नंबर पर रोहित ने बड़ा बदलाव करके श्रेयस अय्यर को बाहर और मिस्टर 360 डिग्री यानी कि सूर्यकुमार यादव को टीम में शामिल किया है, जो टी ट्वेंटी में गदर मचाने के बाद वनडे में तहलका मचाते हुए दिखाई देंगे, जबकि छठवें नंबर पर वाइस कैप्टन हार्दिक पांड्या अपनी जिम्मेदारी संभालते हुए दिखाई देंगे। दोस्तों, अब हम बात करते हैं बॉलिंग में रोहित शर्मा ने किस घातक गेंदबाज की वापसी की है। रोहित शर्मा ने मोहम्मद शमी को बाहर करके अर्शदीप सिंह को मौका दिया है। इसके अलावा पेसर के रूप में उमरान मलिक और मोहम्मद सिराज पहले से शामिल हैं, जबकि स्पिन गेंदबाजी में ऑलराउंडर अक्षर पटेल शामिल हैं, जिनका साथ चाइनामैन कुलदीप यादव देते हुए नजर आएंगे। रोहित शर्मा ज्यादातर युवा खिलाड़ियों को मौका देना चाहते हैं ताकि आने वाले वनडे वर्ल्ड कप के लिए शानदार और जिम्मेदार खिलाड़ियों का चयन किया जा सके, इसलिए रोहित शर्मा सभी खिलाड़ियों को ज्यादा से ज्यादा मौका देना चाहते हैं। दोस्तों, तीसरे वनडे में भारतीय टीम की जीत का सुपर हीरो कौन होगा, कमेंट करके जरूर बताएं और जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।